Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, जो हमारे देश की नई राष्ट्रपति हैं droupadi murmu, उनके द्वारा अपने पहले स्पीच में एक शब्द का इस्तेमाल किया गया है जिसको लेकर काफी चर्चा हो रही है और वो है Johar. ठीक है, तो Johar ये आप देख सकते हो यहाँ पर, Johar नमस्कार says Droupadi Murmu, India's first tribal president. तो इसके बारे में तो मैं आपको डिटेल से बताऊंगा ही, यहाँ पर आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है। लेकिन इसके साथ साथ यहाँ पर कुछ रिवॉल्ट के बारे में मेंशन किया गया है। आपने पढ़ा होगा कि इंडिपेंडेंस से पहले ट्राइबल लोगों के द्वारा कई सारे रिवॉल्ट किए गए थे, तो उसमें से कुछ इंपॉर्टेंट रिवॉल्ट के बारे में भी मैं आपके साथ डिस्कशन करूंगा। काफी कुछ जानने को इस वीडियो में, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले ध्यान रखना है आपको, UPSC की तैयारी दोस्तों अब आसान हो चुकी है, क्योंकि यहां पर study iq लॉन्च किया है pre plus mains foundation batch, जिसके तहत आपको यहां पर नौ सौ plus hours of live teaching दिया जा रहा है। प्रीलिम्स के लिए स्पेसिफिकली एम सी क्यू हो गया, daily current affairs programme, test series हो गया, और साथ ही साथ यहां पर एक क्रैश कोर्स भी चलाया जाएगा ताकि आपका प्रीलिम्स निकल सके। और यहां पर आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कराई जाएगी ताकि जो आपका मेन्स है वो अच्छे से हो। और पूरे जर्नी के दौरान हम आपको एक मेंटर देंगे जो कि आपके साथ रहेगा हमेशा। कोई भी प्रॉब्लम है, कुछ भी है तो आप उनको बता सकते हो, वो सारी चीज़ें सॉल्व हो जाएंगी। इसके अलावा ये सारी चीज़ें आप देख सकते हो सिर्फ और सिर्फ नाइनटीन थाउजेंड में दी जा रही हैं। अगर आप कोड इस्तेमाल करते हैं अंकित लाइव, तो हमारे ऐप और वेबसाइट पर तुरंत जाइए और वहां पर ये सीट को बुक करिए, क्योंकि यहाँ पर लिमिटेड सीट्स होती हैं, हर एक पर्सन के ऊपर ध्यान देना होता है। इसके अलावा अगर आपको अगर ऑप्शनल पढ़ना है तो यहाँ पर जो पॉलिटिकल साइंस हो गया, ज्योग्राफी हो गया, इसके ऑप्शनल की भी तैयारी सिर्फ ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ में हो जाएगी। अगेन आपको कोड इस्तेमाल करना है अंकित लाइव। और अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली अभी हो क्या रहा है। देखिए, fifteenth president of India आपको पता है droupadi murmu जी बन गई हैं और मंडे को ही उन्होंने अपने ऑफिस को संभाला। तो जो पहली बार उन्होंने यहाँ पर ग्रीटिंग्स दी, देश को संदेश दिया, तो यहाँ पर उन्होंने Johar शब्द का इस्तेमाल किया। आप देख सकते हो, इनफैक्ट उनके द्वारा ट्वीट किया गया था, Johar नमस्कार, मैं भारत के समस्त नागरिकों को की आशा आकांक्षाओं और अधिकारों की प्रतीक इस पवित्र संसद से सभी देशवासियों का पूरी विनम्रता से अभिनंदन करती हूं। तो यहां पर ये जो Johar शब्द है इसको लेकर अचानक से चर्चा होने लगी कि आखिरकार इसका मतलब क्या होता है। देखो, सिंपल टर्म्स में अगर आप देखिए तो इसका ये एक प्रकार का सैल्यूटेशन है, welcome है, मतलब आप रिस्पेक्ट दे रहे हो। जैसे हम नमस्कार कहते हैं, कुछ वैसा ही आपको ये ट्राइबल कम्युनिटीज के द्वारा बोला जाता है झारखंड के अंदर और कुछ parts of Chhattisgarh and Orissa. ये अगर आप देखोगे यहाँ पर काफ़ी बड़ी मात्रा में जो ट्राइबल पॉपुलेशन है वो रहती है और इसी में ये जो ट्राइबल पॉपुलेशन है वो Johar शब्द का इस्तेमाल करते हैं और एक प्रकार से इसका मतलब पेइंग रिस्पेक्ट होता है। ठीक है, नमस्कार जैसे हम बोलते हैं वैसे ही होता है। और अगर कोई एल्डर है तो जैसे हम फीट को मतलब टच करते हैं, पैर छूते हैं, वैसे ही यहाँ पर भी छुआ जाता है ट्राइबल कम्युनिटीज़ के अंदर भी। ट्राइबल कम्युनिटीज़ आपको पता है कि नेचर वर्शिपर्स होते हैं और उनके द्वारा जो एक रिलीजन कोड फॉलो किया जाता है इसको सरना रिलीजियस कोड कहते हैं, रिलीजन कोड। ऑल्दो ये ऑफिशियल रिलीजन नहीं है लेकिन उनके द्वारा इसी चीज़ को फॉलो किया जाता है। इसके अलावा एक और मैं आपको इंटरेस्टिंग चीज़ बताता हूँ कि Johar जो है वो एक रिचुअल होता है ऑफ नुआखाई। नुआखाई बेसिकली एक एग्रीकल्चरल फेस्टिवल है, ट्राइबल पीपल के द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है जब नया क्रॉप आता है ना। जैसे कि नुआखाई का अगर अर्थ देखो तो नुआ मतलब होता है न्यू और खाई मतलब टू ईट, ठीक है। तो ये इसके अंदर भी Johar जो है वो एक इंपॉर्टेंट प्लेस रखता है। साथ ही साथ अगर हम देखें कि कितने ट्राइबल कम्युनिटीज इस शब्द का इस्तेमाल करते हैं तो झारखंड के अंदर लगभग बत्तीस ट्राइबल कम्युनिटीज हैं जिनकी अलग अलग आपको डायलेक्ट्स देखने को मिलेंगे, बोली देखने को मिलेगी और लगभग सभी आप कह सकते हैं इंक्लूडिंग the Christian tribal, सभी के द्वारा ये जो शब्द है Johar जो है वो किसी ना किसी प्रकार से इस्तेमाल होता है। और प्रीडोमिनेंटली अगर आप देखिए तो संथाली हो गए, मुंडा ट्राइब, हो कम्युनिटीज, इनके द्वारा काफ़ी हद तक ये जो Johar शब्द है उसका इस्तेमाल होता है। और एक और कम्युनिटी है ओरा ओराउन कम्युनिटी कम्युनिटी उनके द्वारा जय धर्म जो है Johar की जगह इस्तेमाल किया जाता है। इनफैक्ट ये भी बताया जाता है कि there are at least four types of Johar salutation, जिसमें कि दो दोबाह Johar जो है ये भी शब्द इस्तेमाल करते हैं। मतलब I hope कि आप समझ पा रहे होंगे यहाँ पर रिस्पेक्ट देने के लिए। इनफैक्ट यहाँ पर एक पर्सन है, former member of tribes advisory council हैं, उनका ये कहना है कि ये जो दोबाह जो, Johar है मैंने जो बताया, इसके अंदर बेसिकली क्या होता है कि कोई भी अगर हायर स्टैंडिंग का व्यक्ति है, कोई बड़ा व्यक्ति आया है, रिस्पेक्ट देना होता है, तो सामने एक पर्सन आएगा उस कम्युनिटी से और उसके सामने झुकेगा, एक बाउल ऑफ वाटर होगा और उसमें यहाँ पर वो अर्थ को टच करता है वो पर्सन, और जिसके सामने झुका है वो पर्सन क्या करता है, उस वाटर से लेकर अपने हाथ को थोड़ा सा धोता है, एक दिखाने के लिए कि उसने उस रिस्पेक्ट को जो है एक्सेप्ट कर लिया है, जो भी उसको रिस्पेक्ट दिया जा रहा है। तो इस तरह से कुछ इंटरेस्टिंग चीज आपको जो ट्राइबल कम्युनिटीज हैं उसके अंदर देखने को मिलती है। तो ये पूरा Johar के बारे में हो गया। लेकिन यहां पर अगर आप देखोगे जो droupadi murmu जी हैं उन्होंने जो अपना पहला एड्रेस दिया था उसके अंदर बेसिकली बताया जा रहा है कि उन्होंने करीब चार जो ट्राइबल रिवॉल्ट है ब्रिटिशर्स टाइम के दौरान उसके बारे में मेंशन किया। तो अगेन ये भी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट हो जाएगा कि वो कौन से चार ट्राइबल रिवॉल्ट हैं उसकी हम बात कर लेते हैं। सबसे पहला जो रिवॉल्ट है वो डिस्कस किया गया है वो है Santhal revolution. I am sure कि आप सबने इसके बारे में पढ़ा होगा। तो याद रखिएगा संथाल रेवोल्यूशन, सबसे पहले दो तीन चीजें आपको पता होनी चाहिए। कब हुआ था ये? अठारह सौ पचपन में। अठारह सौ पचपन में हुआ था और इसमें बताया जाता है करीब दस हजार जो संथाल ट्राइबल पीपल हैं उनको मोबिलाइज किया गया गया था बाय the leaders. अब यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट लीडर्स हैं, पर्सनालिटी हैं, उनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। जैसे कान्हो मुर्मू हो गए, चांद मुर्मू हो गए, सिद्धो मुर्मू हो गए। तो इनके कुछ नाम जो है वो आपको ध्यान होना चाहिए। ये सभी लोग क्या किए, दस हजार संथाल ट्राइबल को कलेक्ट किया, उन्होंने मोबिलाइज किया और वो रिवॉल्ट कर दिए ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ, जो ब्रिटिशर्स थे उनके खिलाफ रिवॉल्ट कर दिया। क्यों? क्योंकि उनके ऊपर ऑपरेशन किया जा रहा था, अत्याचार किया जा रहा था भाई रेवेन्यू ऑफिशियल्स, जमींदार्स, करप्ट मनी लेंडर्स के द्वारा, और इसको लेकर काफी बड़ा रिवॉल्ट हुआ था। लेकिन फाइनली अठारह सौ छप्पन में ये जो रिवॉल्ट है उसको क्रश कर दिया जाता है, खत्म कर दिया जाता है। और क्योंकि इसका मेन कारण ये था कि ब्रिटिशर्स के पास काफ़ी आधुनिक हथियार थे, मॉडर्न फायर आर्म्स वगैरह था, और आगे चलकर जो सिधो और कान्हू है वो उनकी भी मृत्यु हो जाती है इस रिवॉल्ट के दौरान। इसके अलावा अगर हम बात करें जो दूसरा रिवॉल्ट है, रेबेलियन है, जिसके बारे में मेंशन किया गया है प्रेसिडेंट मुर्मू जी के द्वारा, वो है पाइका रेबेलियन। पाइका याद रखिएगा, ये बेसिकली हुआ था आपका उड़ीसा में, तो जगह भी आपको याद होनी चाहिए, डेट कौन सा था वो याद होना चाहिए। तो अठारह सौ सत्रह में उड़ीसा में ये हुआ था पाइका रेबेलियन। अब पाइका रेबेलियन इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि कई लोगों के द्वारा इसको रेफर किया जाता है as first war of independence, ठीक है, क्योंकि आपने देखा होगा अठारह सौ सत्तावन का जो रिवॉल्ट हुआ था उसको usually first revolt of independence कहते हैं। लेकिन कई लोगों के द्वारा इनफैक्ट अभी रिसेंटली इसको लेकर बहुत ज़्यादा चर्चा हुआ था, सौ साल पूरे हुए थे जो पाइका रेबेलियन है, क्योंकि अठारह सौ सत्रह था ये, सॉरी दो सौ साल पूरे हुए थे, तो बुक्स के अंदर चेंज करने की मांग कही जा रही थी कि अठारह सौ सत्तावन की जगह इसको बोलना चाहिए फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस। और इसको लेकर पूछताछ किया गया कि क्या सरकार इसको चेंज करने का मन बना रही है, लेकिन सरकार ने कहा कि नहीं, इसको हम चेंज नहीं करेंगे, अठारह सौ सत्तावन ही रहेगा। लेकिन पाइका क्या, बेसिकली एक क्लास ऑफ मिलिट्री रिटेनर्स हैं। ट्रेडिशनली क्या होता कि जो किंग ऑफ उड़ीसा होते थे उनको ये लोग हेल्प करते थे, ठीक है, और यहाँ पर कुछ भी मिलिट्री की आवश्यकता पड़ती थी तो वो एक समाहो एकजुट हो जाते थे और किंग की मदद करते थे। तो यहाँ पर क्या होता है, जो पाइकाज हैं वो ब्रिटिशर्स के खिलाफ रिवोल्ट कर देते हैं। अगेन वही चीज़, ब्रिटिशर्स जो है ऑपरेशन करते हैं लैंड होल्डिंग्स को लेकर, बहुत सारे मामले थे। लेकिन फाइनली इसके अंदर जो पर्सनैलिटी जो आपको पता होना चाहिए वो है बख्शी जगबंधु, ठीक है। उन्होंने यहाँ पर मदद किया कोंद ट्राइब की जो कि रिवॉल्ट कर रही थी यहाँ पर, और इन्हीं को हेल्प किया एक प्रकार से। लेकिन अल्टीमेटली इसमें भी यही होगा कि जो ब्रिटिशर्स हैं वो वो एट the end यहाँ पर जीत जाते हैं और इस पूरे रेबेलियन को यहाँ पर क्रश कर दिया जाता है फाइनली। तो पाइका रेबेलियन में भी आपको पता होना चाहिए अठारह सौ सत्रह जो है। जो तीसरा रिवॉल्ट है जिसके बारे में मेंशन किया गया प्रेसिडेंट मुर्मू जी के द्वारा वो है कोल रिवॉल्ट। कोल कहाँ है? कोल बेसिकली आपको मिलेगा छोटा नागपुर जो एरिया ना, छोटा नागपुर प्लेट्यू वहां पर, ठीक है। तो ये वाला आपका पाइका आपका उड़ीसा हो गया, संथाल तो आपको पता ही है झारखंड, और यहाँ पर जो कोल रिवॉल्ट है वो छोटा नागपुर प्लेट्यू के आसपास झारखंड और वो पूरा एरिया हो गया। तो यहाँ पर भी ये अठारह सौ इकतीस में हुआ था। और ये क्यों हुआ था? क्योंकि अगेन यहाँ पर धीरे धीरे जो ब्रिटिशर्स हैं वो ट्राइबल का लैंड टेक ओवर कर रहे थे, तो ऑब्वियस सी बात है ट्राइबल्स को ये चीज़ पसंद नहीं आ रहा था और काफ़ी ज़्यादा इकोनॉमिक एक्सप्लॉयटेशन किया जा रहा था उनके खिलाफ। और इसी की वजह से यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी हैं, बुद्धू भगत, जुआ भगत, मदारा माहोतो, तो इन लोगों के द्वारा ये पूरा रिवॉल्ट किया गया। लेकिन अगेन यहाँ पर भी आपको पता है जैसे कि जो ब्रिटिशर्स हैं वो इस पूरे रिवॉल्ट को क्रश कर देते हैं। फाइनली जो चौथा वाला रिवॉल्ट है ये थोड़ा सा अलग जगह हुआ था, वो हुआ था महाराष्ट्र के अंदर। इसका नाम है भील अपराइजिंग, ये भी आपने पढ़ा होगा। भील अपराइजिंग बेसिकली महाराष्ट्र में एक जगह है, रीजन है जिसका नाम है खानदेश रीजन, खानदेश, ठीक है। तो वहां पर भील की टेरिटरी थी, अपना जगह था, और धीरे धीरे जो ब्रिटिशर्स हैं वो भील की टेरिटरी में आ रहे थे और इसकी वजह से उनको डर लगने लग गया भील कम्युनिटी को कि यहाँ पर उनको एक्सप्लॉइट किया जाएगा नई रिजीम के द्वारा। और फाइनली अट्ठारह सौ अट्ठारह में ये जो रिवोल्ट है वो रचा गया था बाय लीडर सेवाराम, तो ये नाम याद रखिएगा सेवाराम, उनके द्वारा। और अगेन इसको भी क्रश कर दिया जाता है ब्रिटिशर्स के द्वारा। लेकिन अगेन फिर से अठारह सौ पच्चीस में ये जो अपराइजिंग है वापस हुआ था। उस समय इसलिए हुआ था क्योंकि जो ब्रिटिशर्स हैं वो फर्स्ट एंग्लो बर्मीज वॉर अगर आपको पता उसमें बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था ब्रिटिशर्स को, तो इसका फ़ायदा उठाते हुए कहीं ना कहीं भील को लगा कि वो इसका एडवांटेज ले सकते हैं। तो ये भील अपराइजिंग जो है अठारह सौ अठारह का आपको ध्यान में होना चाहिए। ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी दोस्तों, आप में से एग्जाम में आ सकता है इसके बारे में, तो डेफिनेटली आपको इस वीडियो के माध्यम से मदद मिला होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, यहाँ पर एक मूवमेंट है अगर आपने पढ़ा हो, भगत मूवमेंट, क्या बता सकते हो ये देश के कौन से राज्य में हुआ था भगत मूवमेंट? ये भी ब्रिटिशर्स के समय हुआ था। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम पर ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया था यूपीएससी की तैयारी अब आसान हो गई है। Use the code Ankit live हमारे ऐप और वेबसाइट पर, और वहां पर आप इसका फायदा उठा सकते हैं। I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।